करते बिहार के जो भी दलित नेता हैं, चाहे वो माननीय मांझी जी हों, चाहे रामविलास पासवान जी हों। आज रामविलास पासवान जी की पार्टी को तोड़ने वाला कौन है? भाजपा के लोग हैं।
हम्म।
जब तक कांग्रेस के साथ रहें, उनको कभी तोड़ने का और कभी समाप्त करने की कांग्रेस ने नहीं सोची। हमेशा सोची कि दलित की पार्टी है, इनको हमेशा मंत्रालय में उनको जगह मिला, मान सम्मान। तो आपको तुम तड़ाक या फिर आपके साथ कोई अपमानजनक स्थिति का सामना आपको करना पड़ता है, उसके लिए आप स्वयं दोषी हैं। हाँ?
मुख्यमंत्री नीतीश कुमार दलित विरोधी हैं या नहीं है? मांझी जी की तो कह रहे हैं कि
देखिए, उनके कहने से नहीं, जब दलित विरोधी थे तो आप उनके साथ क्यों थे? हम एक सवाल माननीय मांझी जी से कहना चाहते हैं।
हम्म हम्म
और Jitan Ram Manjhi जी इस तरीके से दलितों की बात कर रहे हैं तो वो तो सरकार में ही थे, तो रोस्टर उस समय तो ऐसा नहीं कि उस समय क्लियर था, उस समय क्या कर रहे थे?
हम्म।
उनके बेटा अनुसूचित जाति जनजाति कल्याण विभाग के मिनिस्टर थे वो संतोष सुमन जी।
संतोष सुमन।
दलितों के लिए तो कभी हमने उनका एक बयान नहीं सुना जी। कोई बयान है तो दिखाइए हमको, सुनाइए। वो लोग सिर्फ और सिर्फ अपना पारिवारिक एक जिस तरह से कंपनी होता है ना, तो ये परिवार की एक पॉलिटिकल पार्टी बन के रह गई है।
हम्म। केवल परिवार का।
हाँ, परिवार पॉलिटिकल पार्टी, चार दलित सीट पर हमारे परिवार लड़ेंगे और चार जनरल सीट टिकट बेचने के लिए। बस।
नमस्कार, मेरा नाम प्रेम है और आप Live Cities देख रहे हैं। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने Jitan Ram Manjhi को क्या कुछ कहा था वो सभी आप लोग जानते हैं, पब्लिक डोमेन में है। पर Jitan Ram Manjhi के बेटे हैं संतोष सुमन, Jitan Ram Manjhi कह रहे हैं अपमान किया जा रहा है दलितों को। बात करने के लिए हमारे साथ कांग्रेस के कद्दावर नेता है, विधायक है, महिला विधायक है प्रतिमा जी। क्या बिहार में बिहार में क्या हो रहा है?
बहुत बहुत धन्यवाद प्रेम जी।
नीतीश कुमार पे आरोप लग रहे हैं, नीतीश कुमार कह रहे हैं कि हम विकास के गंगा बहा रहे हैं, पर अब उन्हीं पे आरोप लगा रहा है।
देखिए, सबसे बड़ी बात है कि आरोप प्रत्यारोप का आजकल सिर्फ जिसको कुछ भी नहीं करना है बस यही रह गया है कि आरोप लगाओ और राजनीति में बने रहो। सबसे बड़ी बात है माननीय Jitan Ram Manjhi जी के बारे में आपने जो कहा है, तो राजनीतिक चरित्र जो होता है उसके आदमी के अंदर होना बहुत ज़रूरी है। आपका कोई विचारधारा हो, कोई सोच हो जिसके जिसको लेकर के आप राजनीति करते हैं, आप समाज के आइकॉन होते हैं।
हम्म।
कोई भी पॉलिटिशियन, कोई भी नेता समाज का वो मार्गदर्शक होता है और उसकी ही नीति में खोट हो तो मान सम्मान तो धूमिल पड़ेगा ही। माननीय मांझी जी को तो आज तक हम समझ नहीं पाए कि किस विचारधारा के वो नेता हैं, वो क्या सोचते हैं और क्यों राजनीति कर रहे हैं, पता नहीं चला।
नहीं समझ पाए, नहीं समझ नहीं पाए इसका मतलब।
समझ नहीं पाए कि अरे बीजेपी भी आपको अच्छा लगता है, आपको नीतीश जी भी अच्छे लगते हैं, आपको कांग्रेस पार्टी भी अच्छा लगता है, आप मैंने किस विचार, जबकि कांग्रेस और बीजेपी के विचार में ज़मीन आसमान का फ़र्क है, एक आइडियोलॉजी नहीं है।
हाँ, एक आइडियोलॉजी नहीं है।
आप सिर्फ परिवार के लिए राजनीति करते हैं। बिहार के जो भी दलित नेता हैं, चाहे वो माननीय मांझी जी हों, चाहे रामविलास पासवान जी हों। आज रामविलास पासवान जी की पार्टी को तोड़ने वाला कौन है? भाजपा के लोग हैं।
हम्म।
जब तक कांग्रेस के साथ रहें, उनको कभी तोड़ने का और कभी समाप्त करने की कांग्रेस ने नहीं सोची। हमेशा सोची कि दलित की पार्टी है, इनको हमेशा मंत्रालय में उनको जगह मिला, मान सम्मान मिला। और मांझी जी को देखिए कि इनके लड़के उनका संतोष मांझी जी को एमएलसी कौन बनाया?
संतोष कुमार।
राजद बनाया।
हाँ।
राजद के कोटे से एमएलसी थे। उसके बाद में तुरंत वो चले गए माननीय मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी के साथ मिनिस्टर बनने के लिए। अब पता नहीं इनको क्या बनना है, क्या हुआ नहीं हुआ, उधर सब चल गए भाजपा में। अब अब दलित नेता ही हैं कहाँ से? इनके पार्टी में चार दलित हैं, एक इनके पुत्र हैं, दो इनके समधी या समधन हैं, एक ही अपने हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
माने बिहार में बाईस दलित जातियां हैं और एक ही दलित जाति को लेकर के ये राजनीति करते हैं, जो कि इनके परिवार के सदस्य हैं, परिवार के बाहर का एक भी नहीं है। वही हाल है रामविलास पासवान जी के परिवार में। बाहर का कोई पासवान समाज का कोई एमपी है तो हमें बताइए। तो आपको तुम तड़ाक या फिर आपके साथ कोई अपमानजनक स्थिति का सामना आपको करना पड़ता है, उसके लिए आप स्वयं दोषी हैं।
स्वयं दोषी हैं।
बिल्कुल आप स्वयं दोषी हैं।
नहीं, पर कहा जा रहा है, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को लेकर बोल रहे हैं कि आपने मुख्यमंत्री बनाया, ठीक है, आप रबड़ स्टैम्प बनाना चाहते हैं, आप दिन को रात, रात को दिन करवाना चाहते थे।
नहीं नहीं, रबर स्टैम्प नहीं, मुझे याद है एक समय जब मैं एमएलए भी नहीं थी, मैं एक पॉलिटिकल कार्यकर्ता थी, तो मुझे पता है कि टीवी का एक कार्यक्रम चल रहा था। उस समय अनुसूचित जाति जनजाति कल्याण विभाग के मिनिस्टर हुआ करते थे माननीय मांझी जी, और ये टीवी पर बैठ के कहते थे कि फाइव स्टार होटलों में भी चूहा का डिश होना चाहिए, है ना।
हम्म।
तो उस समय भी तो किसी का भाषा बोलते थे, कौन चूहा का डिश खाएगा जरा हमें बताइए। तो राजनीति कर रहे हैं तो स्वतंत्र राजनीति कीजिए। और आप दलित हैं, दलित ऐसे ही दबा कुचला समाज है और उसको सब लोग जानते हैं कि दलित सबसे पिछले पैदान पे रहने वाली जाति है, और उसके बावजूद भी सिर्फ आप अपने स्वार्थ के लिए राजनीति करेंगे ना, तो आपको दूसरे क्या अपने भी आपको मान सम्मान नहीं देंगे।
नीतीश कुमार बोले कि सदन में कि आपके परिवार वाला आपसे कहीं ना कहीं अलग थलग।
कोई नहीं, परिवार क्या समाज के लोग आपको मान, कितने दलित संगठन उनके लिए खड़ा हो गया बताइए ना।
हाँ।
यदि दलितों के लिए सच में वो काम किए होते, दलित मान सम्मान की बात किए होते, तो दलित उनके लिए खड़ा होता। आप कब का इतना जातीय जनगणना पे आपने प्रश्न चिन्ह उठा दिया, शिक्षक बहाली पे आपने क्वेश्चन किया, आप कहाँ कभी दलितों को एक साथ बैठाएं और पूछे कि देखो भाई दलितों के अधिकार का हनन हो रहा है, रोस्टर क्लियर नहीं हो रहा है, आरक्षण प्रमोशन में आरक्षण बाधित है। जब आप सरकार में थे तब आप सोए हुए थे।
नहीं, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार दलित विरोधी हैं या नहीं है?
हाँ,
मांझी जी की तो कह रहे हैं कि
देखिए उनके कहने से नहीं, जब दलित विरोधी थे तो आप उनके साथ क्यों थे? हम एक सवाल माननीय मांझी जी से कहना चाहते हैं कि आप ही के जैसे लोग दलितों को एकदम नीचे से नीचे पिछले पैदान पे ढकेलते जा रहा है।
हम्म। हम्म।
जब नीति निर्धारण होता है तो आप सरकार में रहते हैं, उस समय आपको आवाज़ उठानी चाहिए कि दलितों के विरुद्ध ये काम हो रहा है, हम लोग इसके खिलाफ आवाज़ उठाएंगे। उस समय तो आपको बहुत अच्छा लगता है, मंत्रालय मिल जाए, हमारे परिवार के चार गो टिकट मिल जाए, चार गो बेचने के लिए और चार गो मेरे परिवार को लड़ने के लिए, तो ऐसे थोड़ी राजनीति होगा।
पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को तो आप अनफिट बता रहे हैं कि अनफिट मुख्यमंत्री हैं, महिलाओं के बारे में इस तरीके से बयान देते हैं।
हाँ, देखिए कौन देखिए सबसे बड़ी बात है कि अब उनके बारे में ज़्यादा हम कुछ बोलेंगे नहीं। अनफिट होते तो जितना उनके पास विज़न है, जिस तरीके से महिलाएं, बिहार की महिलाएं जितना सशक्त हुई हैं, मुझे नहीं लगता है कि किसी राज्य में इतनी सशक्त महिला होंगी। कहने के लिए तो बहुत बात है कि यहाँ महिला ऐसे जाती है वैसे जाती है, लेकिन आप देखिए पहले और आज के आज के डेट में नौकरियाँ हो, राजनीति हो, महिला किस तरह से घर से बाहर निकल रही हैं। पहले बेटियों को लोग पढ़ाता नहीं था, लेकिन अब इतना हो गया, पहले गिने चुने लोग, बड़े लोग बेटियों को पढ़ाते थे, अब हर तबके के लोगों के अंदर एक उमंग है। क्योंकि मैं एमएलए हूँ और जब मैं गांव में जाती हूँ तो मुझे पता चलता है कि अब हर आदमी चाहता है कि भाई नौकरी में आरक्षण मिला है, हमारी बेटी भी पढ़ेगी लिखेगी तो कहीं ना कहीं उसको नौकरी मिलेगा। जहानाबाद में देख लीजिए, एक मेरे परिचित हैं, वो अपनी बेटी को ले सुबह चार बजे सुबह उठा करके दौड़ाने ले जाते थे कि हमारी बेटी दरोगा बनेगी।
हम्म।
दरोगा बने नहीं बनी, सिपाही बनी, लेकिन बनी तो। पहले तो बेटी बेटियों को तीन बजे क्या, रात दिन में निकलने में लोग को डर लगता था कि नहीं रात में बेटी को नहीं जाना है, अकेले नहीं जाना है। अब तो लड़कियां अकेले निकल रही है, बिहार के विभिन्न कोनों में जाकर के नौकरी कर रही हैं। ये क्या विकास नहीं है? और Jitan Ram Manjhi जी इस तरीके से दलितों की बात कर रहे हैं तो वो तो सरकार में ही थे, तो रोस्टर उस समय तो ऐसा नहीं कि उस समय क्लियर था, उस समय क्या कर रहे थे?
हम्म।
उनके बेटा अनुसूचित जाति जनजाति कल्याण विभाग के मिनिस्टर थे वो संतोष सुमन जी।
संतोष सुमन।
दलितों के लिए तो कभी हमने उनका एक बयान नहीं सुना जी। कोई बयान है तो दिखाइए हमको, सुनाइए। वो लोग सिर्फ और सिर्फ अपना पारिवारिक एक जिस तरह से कंपनी होता है ना, तो ये परिवार की एक पॉलिटिकल पार्टी बन के रह गई है।
हम्म। केवल परिवार का है
हाँ, परिवार पॉलिटिकल पार्टी, चार दलित सीट पर हमारे परिवार लड़ेंगे और चार जनरल सीट टिकट बेचने के लिए, बस बस।
बस। तो चलिए, Congress की महिला विधायक Pratima Das थी, क्या कुछ करे थी, क्या कुछ जवाब दिए Jitan Ram Manjhi को आपने सुना है। बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहे लाइव के साथ। धन्यवाद।